लेकिन दोस्तों यह समझना कि डिफेंस में 1.9% से कुछ होगा, इसका कुछ होने वाला नहीं है ज्यादा। एक छोटा सा उदाहरण है, बोफोर्स की तोप कब आई थी भारत में? इंसास बड़ी काम, इंसास कामयाब नहीं थी। वो जो हमारा जवान था, वो जो हमारा अफसर था, कारगिल उसके फौलादी जिगर का सबूत है। हमारे पास 10 स्क्वाड्रन्स की कमी है इस वक्त, उनकी जगह नए हथियार, नए प्लेटफॉर्म, नए जहाज आने हैं। वो कब आएंगे? उसके लिए 15,000 करोड़ रुपए दिए हैं सरकार ने। 15,000 करोड़ रुपए ऊंट के मुंह में जीरा है। We needed, this is a national emergency. आपको करना पड़ेगा। मुझे तो फोन आते हैं, मैं उन लोगों का नाम नहीं लूंगा फिर। ठीक, मैं क्यों बोलूं, सब ठीक हो जाएगा। पूरे एशिया में सिर्फ एक देश होगा जिसका वर्चस्व होगा, सिर्फ एक, और लड़ाई उसी की है, लड़ाई और किसी चीज की नहीं है। और वो अपने पुराने फिफ्थ जनरेशन pakistan को देंगे। खतरा है, टू फ्रंट वॉर का खतरा है। जय हिंद दोस्तों, मैं हूं Major Gaurav Arya और आप देख रहे हैं the Chanakya Dialogues. इस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, खासतौर से वो दोस्त जो लाखों की तादाद पर रोज हमारे वीडियोस देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते, बेल आइकन नहीं दबाते, प्लीज do it. अच्छा दोस्तों, आज बात करते हैं हम defence budget की। 1.9% ऑफ इंडिया जीडीपी जाता है defence budget में, और दोस्तों उसमें काफी सारा जो पैसा है वो सैलरीज और पेंशन्स में चला जाता है, जो कि जाएगा, जो कि जाएगा। इसके बारे में आ, आ, किसी को बुरा मानना या अपसेट होना कि ये नहीं हो रहा वो नहीं हो रहा, इसका सिंपल सा सोल्यूशन ये नहीं है कि आप पेंशनें खत्म कर दें, इसका ये सोल्यूशन नहीं है कि आप लोग कम कर दें, इसका ये सोल्यूशन है कि आप defence budget ज्यादा बढ़ाएं। 1.9% कुछ भी नहीं है। ये तब ठीक था जब हमारा प्राइमरी थ्रेट pakistan था दोस्तों, जब हमारा प्राइमरी थ्रेट pakistan था then it was absolutely fine, कोई दिक्कत नहीं है। आज की तारीख में आपका प्राइमरी थ्रेट china है। china जिसका defence budget, ठीक है जी, आपसे 3 गुने से ज्यादा है china का defence budget. आपकी लाइन ऑफ कंट्रोल जो 750 किलोमीटर के लगभग है pakistan के साथ, वो पूरी की पूरी मिलिटराइज्ड है। और आपकी लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल जो china के साथ है, line of actual control is more than 3500 kilometre long. आपकी और भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं। तो भाई साहब ये 1.9% ऑफ द जीडीपी ये चलेगा ही नहीं। लेकिन ऐसे कुछ संकेत मिले हैं कि एमओडी अपना budget बढ़ा रही है और Nirmala Sitharaman जी जो Finance Minister हैं उनका भी यह मानना है कि अब defence budget बढ़ाने का समय आ गया है। दोस्तों बिग टिकट आइटम्स को चाहिए हमें, और यह बात सच है। आज मैं आपको बताऊंगा what we require in the army, navy and air force according to me immediately. और यह बात मैं नहीं कह रहा, यह मुझसे सीनियर, मुझसे कहीं लायक, कहीं एक्सपीरियंस्ड, कहीं ज्यादा क्रेडिबिलिटी वाले सीनियर ऑफिसर करीब 1000 बार बोल चुके हैं।
हजार बार बोल चुके हैं। दोस्तों एक मैं बात बताऊं, आप प्लीज मेरी बात का बुरा मत मानना, गलत मत समझना कि मेजर साहब आप ऐसा बोल रहे हैं, कड़वी बात है। देखिए, ये जो भारत में इंफ्रास्ट्रक्चर बनना है और बन भी रहा है, बिल्कुल बनना चाहिए, बिल्कुल बनना चाहिए, राइट। भारत में जो तरक्की हो रही है बिल्कुल होनी चाहिए, क्योंकि जब तरक्की होगी, जब पैसा कमाएंगे, तभी तो आप डिफेंस में लगाएंगे। लेकिन दोस्तों यह समझना कि डिफेंस में 1.9% से कुछ होगा, इसका कुछ होने वाला नहीं है ज्यादा। आज की तारीख में हमारे पास नए नए हथियार आ रहे हैं। ये नए नए हथियार रोज के रोज आ रहे हैं। क्यों आ रहे हैं ये? ये इसलिए आ रहे हैं क्योंकि इतने दशकों से आए नहीं थे। आप समझ रहे हैं, ये पुरानी कमी की भरपाई हो रही है, हम लोग एड ऑन नहीं कर रहे हैं ज्यादा। मैं आपको विद प्रूफ बताता हूं। एक छोटा सा उदाहरण है, बोफोर्स की तोप कब आई थी भारत में? बोफोर्स एक शानदार हथियार है, 155 mm, it's a beautiful medium gun, no doubt. लेकिन बोफोर्स की टेक्नोलॉजी 40 साल पुरानी है। बीच में कोई हथियार आ ही नहीं पाया, कोई और तोप आ ही नहीं पाई। तो अब है चलो धनुष, चलो एम ट्रिपल सेवन, चलो फलाना ढिमका, ये तो अभी आई है ना तीन चार साल, पांच, पांच साल पहले, छह साल पहले। इतने सालों तक, तीस पैंतीस सालों तक सब मामला ब्लैंक छोड़ रखा था, आता ही नहीं था कुछ। वही पुराने हथियार, वही वही इंसास राइफल से लड़ रहा है। ओ जी, इंसास राइफल हमने, हमने कारगिल में इस्तेमाल करी थी, इन्फेंट्री ने बड़ा तगड़ा काम करा, इंसास बड़ी काम, इंसास कामयाब नहीं थी। वो जो हमारा जवान था, वो जो हमारा अफसर था, कारगिल उसके फौलादी जिगर का सबूत है, कोई राइफल का सबूत नहीं है वो। अब मैं आपको बताता हूं दोस्तों क्या हमें करना चाहिए। चार पांच पॉइंट है, ज्यादा नहीं, अगर ये हो जाएंगे ना काफी हद तक मैटर स्टेबलाइज हो जाएगा। अब हम आते हैं सबसे पहले एयरफोर्स में। एयरफोर्स की जो ऑथराइज स्क्वाड्रन है वो 42 स्क्वाड्रन्स एयरफोर्स की ऑथराइज स्क्वाड्रन्स है, यानी कि एयरफोर्स ये कहता है कि इतनी हमें चाहिए, ये हमारी ऑथराइज्ड है, इतनी हमें चाहिए, ठीक है जी। एक स्क्वाड्रन में कितने हवाई जहाज होते हैं? एक स्क्वाड्रन में 16 या फिर 18 हवाई जहाज होते हैं फाइटर स्क्वाड्रन में, राइट। उसमें कुछ ट्रेनर्स होते हैं, कुछ fighter aircraft, mix and match. For example Rafale का स्क्वाड्रन है, राफेल के एक स्क्वाड्रन में 18 जहाज हैं जिसमें 14 फाइटर हैं और 4 ट्रेनर हैं। राफेल का जो ट्रेनर है वो डबल सीट है, उसमें 2 सीटें हैं। जो राफेल का फाइटर जेट है उसमें सिंगल सीट है। और भी कुछ मॉडिफिकेशंस है, लेकिन बड़ी आसानी से समझाने के लिए आप लोगों को मैं बता रहा हूं। अब बात यह है कि 42 स्क्वाड्रन्स हैं हमारे पास जो कि होनी चाहिए ग्राउंड पे, लेकिन ग्राउंड में आज की तारीख में सिर्फ अराउंड 32 हैं। हमारे पास 10 स्क्वाड्रन्स की कमी है इस वक्त। और कई लोग यह भी कह रहे हैं कि जो पुरानी स्क्वाड्रन्स फेज आउट हो रही हैं, हम लोग वापस 28 पे पहुंच जाएंगे। 28 वाला ये सिलसिला था, ये जो राफेल की स्क्वाड्रन आई दो, और ये हाशिमारा और अंबाला वाली, और बाकी जो एक दो आपकी फेज आउट हो गई मिग 21 बाइसन की, और भी हथियार आपके और भी प्लेटफॉर्म्स आपके धीरे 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 फेज आउट हो रहे हैं, फेज आउट हो रहे हैं, बाहर जा रहे हैं, उनका लाइफ साइकिल पूरा हो रहा है, उनकी जगह नए हथियार, नए प्लेटफॉर्म, नए जहाज आने हैं। वो कब आएंगे भाई साहब? यहां पे तिब्बत में अपना जे ट्वेंटी फाइटर लगा दिया China ने। कुछ दिन पहले हमने कवर करा था इसी प्लेटफॉर्म पे, जे ट्वेंटी स्टेल्थ फाइटर है, फिफ्थ जनरेशन, China ने लगा दिया तिब्बत पे।
हम लोगों का अभी प्रोग्राम चल रहा है कि हमने पंद्रह हजार करोड़ रुपए दिए हैं। मेरी रिक्वेस्ट है जो भी मुझे सुन रहा है, देखिए this is something I am very passionate about, ठीक है ना, मुझे बहुत पैशन है इस चीज में, इसलिए मैं बोल रहा हूं। किसी को कड़वा लगे तो मैं माफी चाहता हूं, लेकिन ये बोलना जरूरी है यार, सबके सामने ये बात बोलनी और बार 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 रिपीट करनी जरूरी है। जो हमारा फिफ्थ जनरेशन का एएमसीए का चल रहा है ना मामला, फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट बनेगा भारत में एएमसीए, उसके लिए पंद्रह हजार करोड़ रुपए दिए हैं सरकार ने। पंद्रह हजार करोड़ रुपए ऊंट के मुंह में जीरा है, इसका कुछ नहीं होने वाला, मैं आपको आज बता देता हूं। Fifteen thousand crore rupees is less than two billion US dollars. इसको इमीडिएटली एक लाख करोड़ करिए। मैं सरकार से कह रहा हूं इस पूरे प्रोजेक्ट में immediately infuse funds to the tune of one lakh crore, एक लाख करोड़ रुपए आप डालिए, पंद्रह हजार करोड़ से कहीं ज्यादा चाहिए। और फिर अपने साइंटिस्ट, अपने इंजीनियर्स को बोलिए कि बॉस ये होना है इतने में, आपके फंड्स की प्रॉब्लम थी हमने दूर कर दी, आपको डिसीजन की प्रॉब्लम है आपको डिसीजन मिलेगा इमीडिएटली, आपको जो करना है मिलेगा। इस कमरे में रहो बेटा, डिजाइन निकालो, तुम्हें जो करना है करो, we needed, this is a national emergency, आपको करना पड़ेगा। China, यार आप देखो ना जिस तरीके से China तैयारी कर रहा है, जिस तरीके से आप China पे अटैक ना करो, China आप पे अटैक करेगा, ये लड़ाई होने वाली है दोस्तों, मैं कई बार बोल चुका हूं। मुझे तो फोन आते हैं, मैं उन लोगों का नाम नहीं लूंगा, फिर फिर झगड़ा लड़ाई वाली बात हो जाएगी। मुझे फोन आते हैं, क्यों आप ऐसी बातें करते हैं, क्यों आपको लोगों को यह बोलना चाहिए कि नहीं सब ठीक, मैं क्यों बोलूं सब ठीक हो जाएगा? मुझे कौन सा पागल कुत्ते ने काटा है मैं बोलूं सब कुछ सब ठीक नहीं होगा, सब ठीक नहीं होगा। जब मुझे दिख रहा है कि सब गड़बड़ है तो मैं बोलूंगा सब गड़बड़ है, और लोगों को समझना पड़ेगा। आप समझिए, ये जो हम एयरफोर्स नेवी आर्मी को लाइटली लेने का, ठीक है चलो ये आ, नहीं। और मैं ये नहीं कह रहा कि सरकार ने काम नहीं करा, सरकार ने, मोदी सरकार ने बहुत काम करा है, लेकिन वो पुराने जो गैप थे वो भरे जा रहे हैं। भाई साहब ये जो पूरा राफेल का मामला है, मैं कभी इसके ऊपर वीडियो बनाऊंगा राफेल की कहानी के ऊपर, तब आपको पता लगेगा, आप शौक हो जाएंगे कि हम लोग पिछले पंद्रह बीस साल पहले कितने लापरवाह थे। कब से एयरफोर्स ने रिक्वेस्ट कर रखा है, आपको पता है? एयरफोर्स कब से कह रही है, चिल्ला चिल्ला के कह रही है कि इमरजेंसी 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 है। एयर चीफ आए, चीफ ऑफ एयर स्टाफ आए, चीफ ऑफ एयर स्टाफ चले गए, आए चले गए, आए चले गए, पता नहीं कितने आए कितने चले गए। और हर एक चीफ ऑफ एयर स्टाफ चिल्ला चिल्ला के बोल रहा है कि यार तुम समझ नहीं रहे, जिस दिन लड़ाई हो गई ना लेने के देने पड़ जाएंगे, यहां पर किसी की कान में जुई नहीं रेंगती। वो तो सरकार ने दो स्क्वाड्रन राफेल के लिए, वरना ये भी नहीं आते। एक सौ छब्बीस राफेल लेने की बात जो अपोजिशन पार्टीज कह रही थी, एक सौ छब्बीस राफेल की तो टांग तोड़ दी थी। मैं चलिए करते हैं, उसको भी करते हैं, ये मैं आपको बोल रहा हूं, मैं करूंगा। ये वीडियो मैं राफेल के ऊपर बनाऊंगा, राफेल की पूरी कहानी आपको बताऊंगा, आपको पता लगेगा, आपको आधी चीजें नहीं पता होंगी क्योंकि ये चीजें मीडिया में नहीं आती। क्या क्या ड्रामे होते हैं ना बैक एंड पे, क्या क्या वहां पे बिल्कुल जिसको कहते हैं कि सर्कस होता है ना, क्या क्या सर्कस होता है बैक एंड में। दोस्तों आज की तारीख में देखिए छब्बीस राफेल आ रहे हैं आपके नेवी के लिए, छब्बीस राफेल आ रहे हैं नेवी के लिए, राइट, जिसके ऊपर डिस्कशन चल रहा है, नई दिल्ली में ही चल रहा है। डसॉल्ट एविएशन की टीम आ रखी है, वो आ जाएंगे। छत्तीस यानी कि छत्तीस ऑलरेडी हैं, दो स्क्वाड्रन्स हैं जैसा मैंने बताया, एक अंबाला में हरियाणा, एक हाशीमारा वेस्ट बंगाल, वहां पे ऑलरेडी दो राफेल की स्क्वाड्रन्स हैं। आ इमीडिएटली मोटे फंड्स रिलीज करके डसॉल्ट एविएशन को बोलिए कि हमें इंडियन एयरफोर्स के लिए दस एडिशनल स्क्वाड्रन्स चाहिए राफेल की। एंड ऑफ स्टोरी यार। एक बार ये कहानी खत्म करो, मैं आपको बता रहा हूं, ये टंटा काटो क्योंकि ये बहुत भारी पड़ने वाला है। जिसके मन में है ना ये, मैं मैं फिर उन लोगों का नाम नहीं लूंगा जिसके मन में ये है कि लड़ाई नहीं होगी, भाई साहब आप अपने मन से ये विचार निकाल दो क्योंकि युद्ध होगा और चीन और भारत के बीच में होगा, आज नहीं तो पांच साल, नहीं तो दस साल, ये होना है। पूरे एशिया में सिर्फ एक देश होगा जिसका वर्चस्व होगा, सिर्फ एक, और लड़ाई उसी की है, लड़ाई और किसी चीज की नहीं है। और ये लड़ाइयां हो रही हैं सप्लाई चेन से, ठीक है, ये लड़ाई हो रही है आत्मनिर्भर भारत से, ये लड़ाई हो रही है मीडिया पे, ये लड़ाई हो रही है सोशल मीडिया पे, ये लड़ाई हो रही है डिसइंफॉर्मेशन मिशन। अभी आपको नहीं पता लगा माइक्रोसॉफ्ट ने क्या बोला था, माइक्रोसॉफ्ट ने क्या बोला था, और ये बाकी जो एआई की कंपनीज हैं ये क्या बोल रही हैं चीख चीख के। ये कह रही थी कि जो दो हज़ार चौबीस में चुनाव हुआ है भारत में, लोकसभा के चुनाव, उसमें China ने पूरी दखलंदाजी करी है एआई से झूठे झूठे। ये लड़ाई शुरू हो चुकी है यार। जब मैं आपसे कहता हूं ना लड़ाई होगी, मैं काइनेटिक लड़ाई की बात कर रहा हूं, मैं खून खराबे वाली, मैं बम बम गोला बारूद वाली लड़ाई की बात कर रहा हूं। लेकिन उसके बिना भी आजकल लड़ाई होती है, जिसको हम ग्रे जोन वॉर बोलते हैं, जिसको हम हाइब्रिड बोलते हैं, वो लड़ाई आपकी चल रही है आज की तारीख में। जब मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं आपके लिए, वो लड़ाई चल रही है भाई, वो लड़ाई चल रही है। China दखलंदाजी कर रहा है, China धीरे धीरे आपकी इंडस्ट्रीज का गला घोटने की कोशिश कर रहा है। China बांग्लादेश को पैसे दे रहा है, नेपाल को पैसे दे रहा है, श्रीलंका को पैसे दे रहा है, मालदीव्स को पैसे दे रहा है, म्यांमार को पैसे दे रहा है, pakistan को पैसे दे रहा है, और पैसे देके आपको घेरना, एक स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स बना रहा है। पूरी जगह से भारत को घेरो। जिस दिन लड़ाई होगी इनको एक्टिवेट करेंगे, ये आपको साइड से पिन करेंगे। आप कहां कहां लड़ोगे यार? थोड़ा सा मैं बता रहा हूं, थोड़ा सा ना अभी हम लोग जितनी जल्दी अवेयर हो जाएं उतनी जल्दी हमारे लिए अच्छा है, हमारे देश के लिए अच्छा है। पैसा लगेगा, बिल्कुल लगेगा यार, लगता है पैसा नहीं है आपके पास, भर भर के पैसा है, भर भर के पैसा है, क्या दिक्कत है? आप सीधी बात करिए, दस स्क्वाड्रन हमें राफेल की चाहिए, उसमें आप बात कर सकते हैं फ्रांस से कि ठीक है भाई दो स्क्वाड्रन हम फ्लाई अवे कंडीशन में लेंगे जो फ्रांस से बन के आएंगी, बाकी आठ आप भारत में बनाइए, make in India, make eight squadron in India, आप फटाफट बनाइए सीधा। और राफेल एक ऐसा जेट है जो कि एक्सेप्टेड है भारत में, Indian Air Force loves it, Indian Navy is loving it. आप करिए जो भी आपको ऑर्डर देना आप दे के खत्म करिए, टंटा काटिए आप। ये पता नहीं डील है एक सौ छब्बीस जेट की चल रही है, कब से चल रही है, जब से चल रही है। मैं आपको मैं आपको झूठ नहीं बोल रहा दोस्तों, बच्चा पैदा हो गया, बच्चा जवान हो गया, बच्चा कॉलेज चला गया, उसकी शादी की बातें हो रही हैं।
ये डील ही खत्म नहीं हो रही कब से, पता नहीं कब से चल रही है, कितने साल। यार हद होती है यार किसी चीज की। मैं तो रिक्वेस्ट करूंगा डिफेंस मिनिस्ट्री से, एमओडी से, खत्म करो इसको, सीधा बोलो मेकअप योर माइंड, इतना पैसा खर्च होगा, होगा यार होगा, एंड ऑफ स्टोरी, कहानी खत्म करो, चेक काटो उसको, बोलो लाए इधर, मैन्युफैक्चर करे, बाकी फ्लाईवे कंडीशन में फ्रांस से मिले। एक तो ये राफेल जेट की बात हो गई, दूसरी है फिफ्थ जनरेशन फाइटर की लोग बात कर रहे हैं। अब हमारा जो एएमसीए का प्रोजेक्ट है फिफ्थ जनरेशन, जिसके लिए मैं बोल रहा था पंद्रह हजार हजार करोड़ की जगह पे एक लाख करोड़ दो, पैरेलली आप सिक्स जनरेशन पे भी काम कराइए, एक छोटी सी यूनिट आप तैयार करिए, सिक्स जनरेशन के ऊपर सोचना शुरू कर दे, क्योंकि China ने शुरू कर दिया, China ने फिफ्थ जनरेशन कर दिया डिप्लॉय, सिक्स जनरेशन के ऊपर कर रहा है काम। हम लोग फिफ्थ जनरेशन के बारे में अभी सोच रहे हैं, प्लानिंग कर रहे हैं, पांच साल के बाद प्रोटोटाइप होगा, दस साल के बाद वो आएगा इंडियन एयरफोर्स में। और भाई जब तक हमारा फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट आएगा तब तक China के पास सिक्स जनरेशन डिप्लॉय हो चुका होगा, और वो अपने पुराने फिफ्थ जनरेशन Pakistan को देंगे कि ठीक है जब हम भारत से लड़ेंगे तुम भी कोने से ठुस ठुस करना है यहां पे। आपके पास पैसा किस किस दिन के लिए हम लोग पैसा कमा रहे हैं? अगर ऐसा है हमारा, अगर ऐसा है कि हां खतरा है, टू फ्रंट वॉर हमारा हो सकता है, एक तो सबसे ज्यादा खतरनाक उससे पॉइंट फाइव जो फ्रंट है अंदर वाला, वो असली भेड़िया तो अंदर है हमारे, बाहर वालों को तो फिर भी संभालोगे, अंदर के भेड़ियों की कभी और बात करूंगा दोस्तों, साफ सीधी बात है। अगर आपको एफ थर्टी फाइव चाहिए, आपका अपना प्रोग्राम चल रहा है, चल रहा है, जब आएगा आएगा। अगर आपको अपने एफ थर्टी फाइव चाहिए फ्लाई अवे कंडीशन में, तो आप चार पांच स्क्वाड्रन्स हैं एफ थर्टी फाइव की भी लाइए अमेरिका से, आप लाइए। तीसरी चीज दोस्तों, आपको लिफ्ट कैपेसिटी बढ़ानी पड़ेगी। लिफ्ट कैपेसिटी आप किस प्रकार से बढ़ाएंगे? जो बड़े बड़े आपके ट्रांसपोर्टर हैं आपको लाने पड़ेंगे, आपको एडिशनल चाहिए चाहिए, अब है पैसा खर्च करना है तो करना है, इसके बारे में आप और मैं कुछ नहीं कर सकते। एक और बात मैं कहना चाह रहा हूं, अब आते हैं हम नेवी पे। नेवी का सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम है, देखो China कह रहा है एक हमने एयरक्राफ्ट कैरियर बनाया आ, ये पैंसठ हजार टन डिस्प्लेसमेंट का, एक हम बना रहे हैं अस्सी पचासी हजार टन डिस्प्लेसमेंट का, दूसरा China सोच रहा है, मतलब तीन China के ऑलरेडी हैं, हमारे दो एक्टिव हैं, China के तीन हैं, China चौथा पांचवां छठा सातवां, ये कह रहा है one hundred thousand ton displacement, वो डायरेक्टली अमेरिका से टक्कर लेने की सोच रहा है। आपकी जो असली लड़ाई है China के साथ, भाई साहब असली लड़ाई आपकी समुद्र में है, हिमालय में जो हो रहा है दैट इज अ डिस्ट्रैक्शन। मैं आपको, लोगों को बुरा लगेगा मेरे बात का कि तुम क्या कह रहे हो, मैं आपको बता रहा हूं क्योंकि China की मैक्सिमम पॉपुलेशन जो है उसकी पूर्वी और दक्षिण पूर्वी एरिया में आप China का मैप देखो आपको पता लगेगा। जिन हिमालयज में हमारी China के साथ खटपट हो रही है, जिस इलाके को हम तिब्बत बोलते हैं, वहां की तो पॉपुलेशन ही कोई नहीं है यार, कोई है नहीं वहां की पॉपुलेशन, ना के बराबर है, कुछ नहीं है। ठेंगा। असली पॉपुलेशन जो China की देखनी है, आप China के ईस्ट साइड में जाइए, साउथ और ईस्ट जाइए, तब आपको पता लगेगा कितनी पॉपुलेशन है वहां पे। मैक्सिमम चाइनीज तो वहां पे रहते हैं, यहां पे तो कोई नहीं रहता, ये तो खाली इलाका है पूरा।
यहां पे चाइनीज आर्मी पिन करती रहती है कि यहां पे लड़ो, ये भूल जाओ, समुंदर भूल जाओ। That is why the navy has been neglected यार, it has been, our navy has been neglected because of us only. एक टाइम पे दोस्तों हमारी तीन स्ट्राइक कोर थी and all three, one corps, two corps, twenty one corps, all three were facing Pakistan. ये देखो, all three were facing Pakistan. बोला कि नहीं, जो थ्रेट है pakistan से ही है। जॉर्ज फर्नांडिस साहब थे हमारे defence minister, God bless his soul, is no more. Defence minister साहब ने उस समय में बोला था 1998 में, I remember reading it in the newspaper, मुझे खुद याद है, उन्होंने बोला था प्राइमरी थ्रेट इज China. लोग हंसे थे उनके ऊपर। उन्होंने 1998 में बोल दिया था कि प्राइमरी थ्रेट जो भारत के लिए pakistan नहीं है, China है। लो ना, क्या है यार, इस बंदे को तो कुछ पता ही नहीं है। अच्छा, अगले साल कारगिल हो गया 99 में, तो फिर लोगों ने बोला अरे इसको तो कुछ ही नहीं पता, ये पिछले ही साल तो बोल रहा था देखो primary threat China, primary threat China, attack किसने करा pakistan में? <laughs> इनको तो सुनो, जॉर्ज फर्नांडिस का जो दिमाग था ना 50 साल आगे था, लोग समझ नहीं पाए जॉर्ज फर्नांडिस को। He was a visionary, उनको बिल्कुल क्लियर पता था कि क्या होने वाला है। दोस्तों आपको एयरक्राफ्ट कैरियर चाहिए और आपको पैंतालीस हजार टन डिस्प्लेसमेंट के नहीं चाहिए, आपको नहीं चाहिए, आपको चाहिए न्यूक्लियर पावर एयरक्राफ्ट कैरियर और आपको चाहिए अस्सी हजार से लेकर एक लाख टन डिस्प्लेसमेंट वाले। आपको न्यूक्लियर सबमरीन चाहिए, ये आपको चाहिए अगर आपको सर्वाइव करना है तो। You have to find the money, you have to find the funds. ये 1.9% of the GDP is not cutting it. इससे कख नहीं होना, मैं आपको बता रहा हूं आज, इससे कख नहीं होना। आप चाहते हैं 2047, 2047, 100 years of Indian independence, Bharat super power बने, ये 1.9% से ना सुपर पावर नहीं बनता। 1.9% से आपका सिर्फ काम चलेगा और थोड़े नए प्लेटफॉर्म्स आप ले लेंगे। आपका जो meteoric rise of the armed forces आप सोच रहे हैं कि हमारी फाइटिंग कैपेबिलिटी में, हमारी काइनेटिक कैपेबिलिटी में बहुत फर्क आएगा, वो भाई साहब ऐसे नहीं आता। ये सब चूरन खिलाने वाली बात है, कुछ नहीं हो रहा है ऐसे, ठीक है। बहुत सारे हथियार ये सरकार लेकर आई है, मैं बार बार कह रहा हूं, बहुत सारे हथियार लेकर आई है। अचानक तेजस, तेजस तो बहुत पुराना प्रोजेक्ट है यार, ये मोदी जी के टाइम का थोड़ा है, लेकिन अचानक तेजस को पता नहीं 80 तेजस, 90 तेजस, इस प्रकार से बड़े बड़े जो मोटे मोटे ऑर्डर मिल रहे हैं। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने अपने सपनों में नहीं सोचा कि इतने बड़े ऑर्डर इनको मिलेंगे जो उनको अब ऑर्डर मिल गए हैं। प्रचंड तो प्रचंड ही प्रचंड लग रहे हैं अटैक हेलीकॉप्टर्स, राइट। आप और देख लीजिए, ये टैंक, वो टैंक, ये पनडुब्बी, ये जहाज बन रहा है कोस्ट गार्ड के लिए अलग, नेवी के लिए अलग, ये तो अब जाके हो रहा है। लेकिन इससे हम लोग आगे नहीं बढ़ रहे। इससे जो पुराना जो खाली रिक्त स्थान था, यानी कि फिल इन द ब्लैंक्स, पुराने पाप जो थे, ये पुराने पाप पूरे कर रहा है। ये आगे चल के जो होगा सो होगा। आपको जो नेवी में चाहिए, आपको एयरक्राफ्ट कैरियर चाहिए, चाहिए, आपको शिप्स चाहिए, चाहिए, आपको पनडुब्बियां चाहिए, चाहिए यार। अब आर्मी पे आते हैं दोस्तों। ए के टू जीरो थ्री बहुत प्यारा, बहुत शानदार, बड़ा ही लाजवाब प्रोजेक्ट है। Complete transfer of technology and significant part of it वो इंडिजनाइज हो चुका है, लेकिन उसके यानी कि कुछ कुछ उसके पुर्जे ऑलरेडी इंडिया से आ रहे हैं और धीरे धीरे परसेंटेज वाइज जो पुर्जे बढ़ रहे हैं, आफ्टर सम ईयर्स वो 100% इंडिया का हो जाएगा 203। ये बहुत जरूरी है कि इसको हम मैसिव क्वांटिटीज में बना के आर्म्ड फोर्सेस को जल्दी जल्दी दें। और भी जो आर्मी की रिक्वायरमेंट है, और भी जो इंडियन आर्मी की रिक्वायरमेंट है वो हमें पूरी करनी पड़ेंगी। देखिए, अगर आपको लड़ाई, आप पहले मन बना लो, या तो आपको लड़ाई लड़नी है या आपको नहीं लड़नी है, ठीक है ना। आप ये नहीं कह सकते कि साहब सॉर्ट ऑफ लड़नी है, ये सॉर्ट ऑफ लड़नी नहीं होता। खतरा है, टू फ्रंट वॉर का खतरा है, जो पॉइंट फाइव फ्रंट अंदर वाला, उसके बारे में भारतीय सेना कुछ नहीं कर सकती, वो आपकी एजेंसीज को जो इंटरनल है उन्हीं को करना पड़ेगा। Indian army is essentially deployed against external threats. That is that is the core, that is the core job of the army, navy and the air force. अंदर का भी करते हैं, हिंटरलैंड ऑपरेशंस भी होते हैं, कश्मीर में, नॉर्थ ईस्ट में, दुनिया भर में फौज करती है, सरहदों की निगहबानी करती है, ये बात सच है, लेकिन जो कोर रोल है that is against external threats. बाकी दस काम और हैं फौज के, अंदर करती है जो। तो अगर आप चाहते हैं कि आपकी फौज तगड़ी हो तो मैं Nirmala Sitharaman जी से यही हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करूंगा कि मैडम ये जो है आपको ज्यादा पैसे निकालने पड़ेंगे। आइडियल फॉर द आर्मी, मैं आपको बता रहा हूं, ideal for the army will be 3.5% of the GDP. Army, navy, air force तीनों मिला के मैं कह रहा हूं, मेरे मुंह से आर्मी निकल जाता है because I am from the army, but army, navy, air force, you need at least 3.5% of the GDP to be put in. Get all these aircraft. एक बार चेक काट के खत्म करके मन बना के ये टड्डा काट दो यार एक बार। आएगा नहीं आएगा, कब आएगा, परसों आएगा। अरे Rafale is acceptable to the Indian air force, raise 10 squadron, end of story, कहानी खत्म करो, आगे बढ़ो, अपना तेजस आता रहेगा, राफेल आता रहेगा। और अगर आपको एफ थर्टी फाइव लेने हैं, फिफ्थ जनरेशन फाइटर, आपको गैप कम करना है, आप अमेरिका से बात करके लो, कहानी खत्म करो यार। अब अब टाइम नहीं है हमारे पास दोस्तों। जिस तरीके से China ताइवान में आंखें दिखा रहा है, जिस तरीके से China जो है फिलीपींस को आंखें दिखा रहा है, जिस तरीके से लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पे दबाव डालने की, we don't have much time. मैं आपको ये बोल रहा हूं, मैं बार बार कहता हूं, मुझे फोन आते हैं, मुझे फोन आते हैं कि major you should do this, you should understand. लोग हमसे पूछ रहे हैं, it's coming, it's it's travelling all over social media, आपके क्लिप्स बन रही हैं, लोग कह रहे हैं कि ये ये क्या होने वाला है, आप ये अलार्म, सेंस ऑफ अलार्म आप रेस कर रहे हैं। मैंने बोला सर अलार्मिंग तो है ही, आपको नहीं पता क्या हो रहा है, आपको नहीं पता क्या हो रहा है यार। जो फौजी है वो तो लड़कट मर जाएगा ही देश के लिए, लेकिन उसके हाथ में बढ़िया हथियार देना क्या वो हमारी जिम्मेदारी नहीं है? वो तो लड़ेगा यार, उसके हाथ में हथियार नहीं होगा पत्थर से लड़ेगा, पत्थर नहीं होगा खाली हाथ से लड़ेगा। लेकिन हमारा क्या फर्ज है? सरकार कर रही है, मैं फिर कह रहा हूं सरकार कर रही है, सरकार तेजी से कर रही है, लेकिन जैसे कहते हैं ना स्टेरॉइड डालना, इस सिस्टम में स्टेरॉइड डालने होंगे। अब बातचीत बहुत हो गई, now it is time for action. दोस्तों यहां पे वीडियो खत्म होता है। अपील थी यार, वीडियो क्या था, this was an appeal, a simple appeal. जो लोग, हमारे पास तो कोई ऐसी ताकत, कोई पावर है नहीं, हम सोच रहे थे अपने दिल की बात आपके सामने करें। चलिए फिर कल मिलते हैं आपसे। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।